Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं फिर से एक hanging plant लेके आई हूँ जो कि बहुत ही खूबसूरत है। अगर आप greenary लवर हैं, greenary पसंद करते हैं अपने घर में, अपने balcony garden में, तो ये प्लांट ज़रूर लगाएं और बहुत ही इजी से ये प्लांट लग भी जाता है। इस प्लांट का नाम है turtle vine. इसे turtle vine क्यों कहते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगी वीडियो के आगे। और ये है टेंगल हार्ट, जिसमें मैं पहले से वीडियो शेयर कर चुकी हूँ। और ये है बोलिवियन जू। इस प्लांट को भी कई लोग turtle vine कह देते हैं या turtle vine की वैरायटी इसे माना जाता है, लेकिन इसका एग्जैक्ट जो नाम है वो है बोलिवियन जू। ये भी काफ़ी अच्छे से फैलता है। यहाँ से मैं कुछ कटिंग्स ले चुकी हूँ, इसलिए खाली खाली है पॉट, अदरवाइज़ वो भी भरा हुआ था। ये पॉट भी काफ़ी भरा हुआ था, लेकिन इसके साइड से मैंने कटिंग लेके और किसी को दिए हुए हैं। तो ये है turtle vine जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। इसको हम इंची टेप वाइन के नाम से भी जानते हैं। और ये जो प्लांट है, इसकी जो पत्तियां हैं वो एक स्टेम में इस तरह से पिरोई हुई होती हैं जैसे माला पिरोई गई हो, इस तरह से इसकी बनावट होती है, जिसकी वजह से काफ़ी खूबसूरत लगता है। और इंची टेप वाइन तो इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी जो पत्तियां हैं वो लगभग एक एक आधे आधे इंच के गैप में होती हैं और ये वाइन काफ़ी लंबी फैल जाती है, काफ़ी नीचे तक ये लटक जाती है। शायद इसी कारण से इसे इंची टेप वाइन कहते हैं। और turtle vine इसे क्यों कहते हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो देखिए, पहले हम बात करें इसके propagation की। इसका propagation बहुत आसान होता है क्योंकि इसके स्टेम में जगह जगह पे नोड होते हैं और उन नोड से इजीली रूट डेवलप हो जाती हैं और उन रूट्स को जैसे ही हम मिट्टी में टच करते हैं तो वहीं से इसका propagation स्टार्ट हो जाता है। किसी भी तरह के पॉट में आप इसे लगा सकते हो, छोटे से छोटे पॉट में भी आप इसे लगा सकते हो क्योंकि इसकी जो जड़ें हैं काफ़ी गहराई तक नहीं जाती। ये देखिए, ये दूसरा प्लांट है। propagation की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे एक बात और मैं कहना चाहूँगी कि इसका propagation जो होता है हमें टाइम टू टाइम फिर फिर से करना पड़ता है। जैसे कि अगर आपका प्लांट 6-7 मंथ पुराना हो गया है तो वो थोड़ा सा विल्ट होने लगता है, उसकी जो पुरानी पत्तियाँ, पुराने स्टेम होती हैं, कमज़ोर सी होके गिरने लगती हैं, कुछ इस तरह से। ये गर्मी में इस तरह से हो गई थी। तो इनको कुछ नहीं करना है, जो नीचे से आपको green green स्टेम लग रही है उन्हें निकाल के वापस से मिट्टी के टच में रख देना है। तो वापस से वहाँ से न्यू ग्रोथ स्टार्ट होती है और प्लांट फिर से हरा भरा हो जाता है। इस प्लांट को हम ग्राउंड कवर के रूप में भी लगा सकते हैं। गर्मी में कई जगहों पे इसकी मल्चिंग के रूप में भी लगा सकते हैं। देखिए इस तरह से इस पॉट में मुझे यहाँ पे नीचे ग्रास जैसे बिछाना था तो मैंने छोटा सा टुकड़ा यहाँ पे लगाया था और ये पूरे टब को कवर कर गया है, क्योंकि यहाँ पे जो है ये मुझे पूरा ऐसे दिखाना था जैसे कि ये ग्रास है। और इसकी जो यहाँ से वाइन्स लटक आई थी उन्हें ही मैंने कट करके जो hanging plant मैंने आपको अभी हैंगिंग बास्केट दिखाई वो बाद में रेडी करी है। तो ये यहाँ पे हमारा जेड प्लांट का टोपियरी है जो कि मैंने क्रिएट किया हुआ है और आपके साथ कई वीडियो भी शेयर कर चुकी हूँ। ये काफ़ी हरा भरा हो चुका है अब और इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी चल रही है। एक बार आप इस प्लांट की कटिंग छोटी से छोटी कहीं से भी ला के अपने गार्डन में लगाएंगे तो आप इसके ढेरों प्लांट रेडी कर लेंगे और ये फिर कभी आपके गार्डन से ख़त्म नहीं होगा। सर्दियों में ये प्लांट थोड़ा सा डॉर्मेंसी में जाता है, उस टाइम पे हमें थोड़ा ध्यान रखना होता है कि इसे ज़्यादा छेड़छाड़ ना करें, इस पर थोड़ा पानी तब दें जब मिट्टी सूख जाए और इसे थोड़ी सनलाइट दिखाएं, तो फिर ये प्लांट अच्छे से सर्दियों में भी बच जाता है। और उसके बाद तो फिर जैसे ही फरवरी स्टार्ट होता है इसकी न्यू न्यू ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाती है, खुद से ही तेज़ी से एकदम से ग्रोथ करना स्टार्ट कर देता है। बात करें इसके लोकेशन की कि इसे रखना कहाँ है, तो इस प्लांट को आप ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पे तेज़ ब्राइट लाइट इसे मिले। भले ही डायरेक्ट सनलाइट नहीं मिल रही है तो ऐसी विंडो पे रखिए जहाँ से इसे अच्छी खासी सनलाइट मिलती हो, रोशनी मिलती हो, तभी ये प्लांट आपका अच्छे से चलेगा। कई लोग इसे इंडोर प्लांट कहते हैं, तो इंडोर प्लांट आप उसी कंडीशन में रख सकते हैं जहाँ पे आप इसे ब्राइट लाइट दे सकें। इस प्लांट को नमी पसंद है तो आप पानी का ख्याल रखें कि मिट्टी जो है बिल्कुल ड्राई नहीं होनी चाहिए। जैसे ही थोड़ी मिट्टी ड्राई लगे तब आप उसे पानी दे दें, क्योंकि इसकी जो जड़ें हैं वो ऊपर ऊपर ही रहती हैं और जैसे ही मिट्टी ड्राई होती है तो इसकी जो प्लांट जो है सूखने लगता है। इसलिए हमें पानी का ख्याल रखना होता है, इसे थोड़ा मॉइस्ट रखना होता है। इस प्लांट को मिस्टिंग भी बहुत पसंद है, तो आप इसकी पत्तियों में स्प्रे करते रहेंगे तो इसकी पत्तियां हेल्दी हेल्दी सी बनी रहेंगी, अच्छी फ्रेश green बनी रहेंगी। फर्टिलाइज़र की बात करें तो इस प्लांट को आप स्प्रे में NPK का स्प्रे कर सकते हैं, उससे काफ़ी हेल्दी और खुश रहता है। या फिर आप इसमें सीवीड का स्प्रे भी कर सकते हैं। फर्टिलाइज़र की बहुत ज़्यादा नीड नहीं होती है इस प्लांट को, आप बहुत ही कम फर्टिलाइज़र से भी इसे रख सकते हैं। जब भी इसकी मिट्टी बनाएं अच्छी कंपोस्ट ऐड करें। कंपोस्ट में आप लीफ कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट ऐड कर सकते हैं, उससे ये प्लांट अच्छा ग्रो होता रहता है। और बात करें पेस्ट की, तो पेस्ट इस प्लांट पे नहीं लगते अगर आपने इसे hanging में लगा रखा है, लेकिन अगर आपने इसे ग्राउंड में लगा रखा है तो आसपास के पौधों से कुछ पेस्ट इस पे भी आ सकते हैं, किसी भी तरह के पेस्ट। तो उसके प्रिकॉशन के लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे करते रहें या जो भी आप पेस्टिसाइड का स्प्रे करते हैं इस पर भी करते रहें, तो उससे जो प्लांट है अच्छा रहेगा, उसमें कोई पेस्ट नहीं आएगा। अगर ग्राउंड में या फिर रेनी सीज़न में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है कि स्नेल्स जो है इसकी पत्तियों को खाते हैं, या फिर मैंने कहा कि मैं आपको लास्ट में बताऊंगी कि इस इसे turtle vine क्यों कहते हैं? turtle vine इसे इस प्लांट को इसलिए कहते हैं कि जो टर्टल्स होते हैं, कछुआ होते हैं, हालांकि ऐसे वो हमारे घरों में नहीं मिलते, लेकिन ऐसा माना जाता है कि जो कछुए होते हैं उन्हें ये प्लांट बहुत पसंद है, बड़े शौक़ से खाते हैं, इसीलिए इस प्लांट का नाम, इस वाइन का नाम turtle vine रख गया है। तो फ्रेंड्स, I think कि मैंने इस प्लांट के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। उसके बावजूद अगर मुझसे कुछ छूट गया है या आप कुछ और भी क्वेश्चन आपके मन में है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और मिलते किसी और वीडियो में। Bye, happy gardening.